दोस्तो नवस्कार मैं फर्माशिस तापश स्वागत करता हूँ मेरा तापश फर्माशिस चनल वे दोस्तो बहुती मुहिला आपको आप माँ बनने का बाद एक प्रोग्लेम होती है कि उनका प्रेश्ट का दूद का सिक्रेशन ज्यादा नहीं होता है और बच्चा का पेट नहीं भरता है और वो परिशान हो जाती है कि कैसे उनका बच्चा पेट भर सके और वो बाजार से आठीफेश्याल दूद को खरित के बच्चा को पिला ना चाते है और कोई तो पिला भी देते है लेकिन दोस्तों याद रखेगा च्छा महीना तक बच्चा का मा का दूद मिलना बहुत ही जुरूरी है बच्चा का विकास के लिए बच्चा का इमिनली पाउर के लिए जो बच्चा मा का दूद नहीं पिता है जो बच्चा को मा का दूद नहीं मिलता है वो कमजर हो जाता है और वो बच्चा का रोग पद्रत छमता भी धर जाता है और भी बहुत इसारा बीमारे का समना करता है वो बच्चा को इसलिए दोस्तो मा का दूद बच्चा के लिए अमरीक जैसे है और बच्चा को 6 माईना तक ब्रेश्ट फिडी बहुत ही जोरी है दोस्तो मेरा एव विडियो खास करके ओ महिलाओ के लिए है जो कहती है कि उनका ब्रेश्ट में दूद का सिक्र से नहीं हो रहा है कोई कहता है कि कम हो रहा है और सभी मेरा इस विडियो को जोरूर अंग तक देखिए मैं कहता हूँ कि आप लोगों का ये प्रब्लम दूर हो जाएगा दोस्तो आज में एक ऐसा दावा आप लोग के सामने लाया हूँ जिसका यूज करके आप लोग ओ प्रब्लम दूर कर सकेंगे इससे पहले कि मैं इस विडियो को आगे ले जाओ आप लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे ताकि आगे भी आप लोग का दावा और कॉस्मेटिक के बारे में सही जानकरी मिले दोस्तों याद रखेगा सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री होते है कोई रुप्या नहीं लगता है और हाँ सब्सक्राइब का बात जो बेल आएगा वो बेल पे टाच कर लिजेगा जोरूर ताकि निया विडियो का नोटिपिरेशन अप लोग को मिल जाए दोस्तों देखिए मेरा पास यह भी एक लैक्टोनिक ग्रैणियूर्स है कौर से देखिए दोस्तों यह 200 ग्राम का एक बोटोल फ्रम में मार्केट में एवल एवल है जिसका कीमत है 234 रुपया दोस्तों इस लैक्टोनिक ग्रैणियूर्स को Alembic Pharmaceuticals Limited ने मार्केटिंग करता है आप लोगों का यह लैक्टोनिक ग्रैणियूर्स कोई भी दावादोकार में मिल जाएगा दोस्तों यह लैक्टोनिक एक आयुरुवेदिक माडिशिन है जो 100% नेचारल इंग्रियंस देके बना गया है दोस्तों इसलिए एक लेक्टोनिक ग्रैणियूर्स मा और बच्चा दोनों के लिए सेफ है इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है दोस्तों इसका इस्तेमाल से ब्रेस्ट का मिल सिक्रेशन बढ़ा सकता है जो आपका बेबी को हेल्दियार ग्रोथ करने के लिए सहारता करेगा दोस्तों ये ब्रेस्ट फिडिंग मौदास के लिए ही बनाए गया है ताकि आप लोगों का आपका बेबी का पेड भराने के लिए कोई आर्टिफिसियल मिल्क का जुरूरत ना पड़े दोस्तों आईए दिखते हैं इसका अंदर क्या इनगारियन्स है देखिए दोस्तों इसका अंदर सतावरी है ये सतावरी मिल्क प्रोडक्शन को स्टिमुलेट करके लैक्टेशन को प्रोमोट करता है दोस्तों और भी दिखे इसमें सफेज जीरा मजुद है जो iron का एक excellent source है इस electronic में पालक है जो iron के साथ-साथ vitamin B complex, calcium और vitamin B का एक natural source है इसका इलावा इस granules में जश्टी मधू, केसर और श्राभी मजूद है जो milk production को stimulate करके milk quantity मतलब दूद का परिमान बढ़ाता है दोस्तो इसे दो चमच लगबग तेन ग्राम लेके एक ग्लास दूद के साथ मिला के दिन में दो बार पिने से result बहुत ही अच्छा होती है और आप डॉक्टर से कॉंसल्ट करके भी इसका dose मेंटेन कर सकते है दोस्तो डेली भरी के बाद जितना दिन आप अपना बच्चा का दूद पिलाना चाते है जितना दिन आप ब्रेस्ट फिडिंग का प्रियोड में रहती है उतना दिन कॉंटिन्यासली इसका इस्तेमाल कर सकते है दोस्तो याद रखेगा ये दवा सिर्फ ओ मा के लिए है जो ब्रेस्ट फिडिंग करा रही है दोस्तो और एक बाद याद रखेए इस बॉडल का सील मतलब एस सील को खुलने का बाद एक महिना का अंदर ये खतम करना होगा एक महिना का बाद इस सिल्क खुलना का एक माहिना का बाद इसे यूज मत किजिए और इसका यूज करने का बाद इसका धकन को अच्छी तरह टाइट करके लगाना चाहिए दोस्तो लैक्टेसन एन्हिंस्मेंट के लिए एक लैक्टोनिक गेन्यूल्स एक बहुत ही अच्छा दाव है याद रखेगा मादर्स मिल्क इस बेस्ट फोर योर बैवी इसलिए आर्टिफिशियल दूद को इस्तेमाल मत किजिए और अपना प्रेस्ट का दूद ही पिलाए दोस्तो इस लैक्टोनिक ग्रणियूल्स को यूज करने से पहले टॉक्टोर से एक बार कॉंसल्ट कर लेजएगा जुरूर दोस्तो इस वीडियो को जादा से जादा स्यार कीजिए ताकि सभी मा को ए मैसेज मिल सके ए वीडियो पहुँच सके और ए वीडियो को आप लोग को अच्छा लगे तो एक लाइक कर दिजएगा जुरूर दोस्तो दोस्तो मैं तापस आशा करता हूँ ए लैक्टोनिक ग्रणियूल्स के बारे में मैं आप लोग को समझा पाया ठिक से सब कुछ बोल पाया अगर मेरा ए वीडियो आप लोग का अच्छा लगे तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा जुरूर मैं इस वीडियो को आज यहाँ ही खतम करता हूँ फीर मुलाकात करंगे कोई यूनिक कोई खास वीडियो लेके दोस्तों आज चलते हैं गुब नाइट बाइवाई